Good evening everyone, welcome to Civil Services Study. Practice set number thirty six पर आ जाइए UPPSC के लिए। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम जनरल साइंस के प्रश्नों पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, इस टेस्ट सीरीज़ का प्लेलिस्ट बना रखा है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर थर्टी सिक्स तक पहुँच सकते हैं बिना किसी देरी के। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। देखिए चार स्टेटमेंट लिखे हैं यहाँ पर, बताना है कि उपरोक्त में से किन घटनाओं की व्याख्या गुरुत्वाकर्षण के सार्वत्रिक नियम से की जा सकती है। पहला है हमें पृथ्वी से बांधे रखने वाला बल, और दूसरा है पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की गति, सूर्य के चारों ओर ग्रहों की गति, चंद्रमा तथा सूर्य के कारण ज्वार भाटे का आना। किन घटनाओं से गुरुत्वाकर्षण के सार्वत्रिक नियम की व्याख्या की जा सकती है? सभी से। ठीक है, डी है इसका आंसर वन टू थ्री फोर। तो देखिए उपरोक्त चारों घटनाओं के पीछे का कारण जो है ग्रेविटेशनल फोर्स है, गुरुत्वाकर्षण बल है। इन चारों ही घटनाओं की व्याख्या गुरुत्वाकर्षण के सार्वत्रिक नियम द्वारा की जा सकती है। नंबर टू पर आ जाइए। चंद्रमा पर किसी वस्तु का भार पृथ्वी पर भार की तुलना में होगा कितना? उसका एक बटे छवा भाग। तो चंद्रमा का द्रव्यमान जो है पृथ्वी की अपेक्षा कम होता है, इस कारण चंद्रमा वस्तुओं पर कम आकर्षण बल लगाता है। चंद्रमा पर वस्तु का भार पृथ्वी के भार का एक बटे छवा भाग होता है। नंबर थ्री पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे, दो स्टेटमेंट के साथ बताइए कौन सा करेक्ट है। पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की गति अपकेंद्रीय बल के कारण होती है और चंद्रमा का द्रव्यमान पृथ्वी की अपेक्षा कम है। कम है या अधिक है? कम ही है। पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की गति अपकेंद्रीय नहीं बल्कि अभिकेंद्रीय बल के कारण होती है। गलत है पहला वाला स्टेटमेंट। तो कथन है गलत है क्योंकि पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की जो गति होती है वो अभिकेंद्रीय बल के कारण होती है और अभिकेंद्रीय बल पृथ्वी के आकर्षण बल के कारण मिल पाता है। चंद्रमा का जो द्रव्यमान होता है, जो मास होता है, वो पृथ्वी की अपेक्षा कम है। नंबर फोर पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे, दो स्टेटमेंट के साथ बताइए कौन सा गलत है इस बार। गुरुत्वीय बल पृथ्वी तल से ऊंचाई बढ़ने पर और ध्रुवों से विषुवत रेखा की ओर आने पर या विषुवतीय वृत्त की ओर आने पर घटता है। किसी वस्तु का द्रव्यमान पृथ्वी पर या अन्य ग्रह पर उतना ही रहता है, परंतु जो उसका भार होता है वो स्थान के साथ परिवर्तित हो सकता है। ठीक है, यानी मास जो है सेम रहेगा और वेट जो है वो चेंज होगा। तो दूसरा वाला स्टेटमेंट तो सही है, पहला वाला स्टेटमेंट भी करेक्ट है। ठीक है, पृथ्वी के तल की बात हो रही है, पृथ्वी के केंद्र की बात नहीं हो रही। पृथ्वी तल से ऊंचाई बढ़ने पर और ध्रुवों से इक्वेटर पर आने पर, ठीक है, पोल्स से इक्वेटर की आने पर जो है जी का मान घटता है। ये सही है दोनों स्टेटमेंट।
तो सी है इसका आंसर। तो देखिए, गुरुत्वीय बल जो है पृथ्वी तल से ऊंचाई बढ़ने पर कम हो जाता है। यह पृथ्वी तल के विभिन्न स्थानों पर भी परिवर्तित होता है और इसका मान जो है ध्रुवों से विषुवत वृत्त की ओर आने पर भी कम होता है, यानी घटता है। देखिए, किसी वस्तु का जो द्रव्यमान है वो प्रत्येक स्थान पर, चाहे पृथ्वी पर किसी भी अन्य ग्रह पर, ठीक है, उतना ही रहता है, लेकिन जो वस्तु का भार होता है, वेट होता है, वो स्थान पर निर्भर करता है, जो परिवर्तित हो सकता है। नंबर फोर पर आ जाइए। कागज़ की एक शीट है और एक पत्थर है, इन दोनों को एक साथ समान ऊंचाई से, ठीक है, पृथ्वी पर छोड़ेंगे तो निम्नलिखित में से क्या होगा? देखिए, दोनों तो एक साथ ज़मीन पर बिल्कुल नहीं पहुंचेंगे, ठीक है, दोनों एक साथ तो नहीं पहुंचते। पत्थर के टुकड़ा पहले पहुंचेगा, लेकिन विकल्प क्या दिए हैं, विकल्प के अनुसार उत्तर देना पड़ेगा। तो कागज़ के कम द्रव्यमान के कारण वह पत्थर के बाद ज़मीन पर पहुंचेगा, कागज़ पर लगने वाले घर्षण के कारण वह पत्थर के बाद ज़मीन पर पहुंचेगा, और पत्थर पर लगने वाले अधिक गुरुत्व के कारण वह कागज़ से पहले ज़मीन पर पहुंचेगा। अब यहाँ सी तो एलिमिनेट हो गया, लेकिन ए, बी और डी में से क्या उत्तर होना चाहिए? कागज़ पर लगने वाले घर्षण के कारण वह पत्थर के बाद ज़मीन पर पहुंचेगा, यानी पहले कौन पहुंचेगा? पत्थर। तो पृथ्वी पर कागज़ की जो शीट है तथा पत्थर को समान ऊंचाई से एक साथ छोड़ने पर कागज़ जो है वो पत्थर के बाद ज़मीन पर पहुंचेगा। ऐसा वायु के प्रतिरोध के कारण होता है, क्योंकि गिरती हुई गतिशील वस्तुओं पर घर्षण के कारण वायु प्रतिरोध लगाती है और कागज़ पर लगने वाला वायु का प्रतिरोध पत्थर पर लगने वाले प्रतिरोध से अधिक होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। गुरुत्वीय त्वरण का मान निम्नलिखित में से कितना होता है? गुरुत्वीय त्वरण जिसको स्मॉल जी से प्रदर्शित करते हैं 9.8 होता है, ठीक है, 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो गुरुत्वीय मान कितना है? 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। सार्वत्रिक गुरुत्वीय स्थिरांक जिसको कैपिटल जी से प्रदर्शित करते हैं वो होता है six point six seven three into ten to की पावर माइनस इलेवन। और पृथ्वी का द्रव्यमान कितना है? Six point one zero two four kilogram. पृथ्वी की त्रिज्या कितनी होती है? Six point four into one zero six metre. Number seven पर आ जाइए। गुरुत्वाकर्षण बल के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? देखिए, यह नियम सभी पिंडों पर लागू होता है, चाहे वो पृथ्वी पर कहीं भी हो। गुरुत्वाकर्षण बल एक क्षीण बल है, क्षीण बल है या प्रबल बल है। पृथ्वी पर लगाए जाने वाला गुरुत्वाकर्षण बल गुरुत्वीय बल कहलाता है। देखिए, पृथ्वी पर लगाए जाने वाला गुरुत्वाकर्षण बल गुरुत्वीय बल कहलाता है, करेक्ट है। गुरुत्वाकर्षण बल एक क्षीण बल है, सही है स्टेटमेंट। और यह नियम सभी पिंडों पर लागू होता है, चाहे वो पृथ्वी पर या धरती पर कहीं भी हो। ये सारे के सारे करेक्ट हैं।
तो गुरुत्वाकर्षण के नियम के अनुसार किन्हीं दो पिंडों के बीच आकर्षण बल जो है उन दोनों के द्रव्यमानों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती होता है तथा उनकी बीच की दूरी के होता है व्युत्क्रमानुपाती। और यह नियम सभी पिंडों पर लागू होता है, चाहे वह पृथ्वी पर कहीं भी हो, विश्व में कहीं भी हो। इस प्रकार के नियम को सार्वत्रिक नियम कहते हैं, जिसको कैपिटल जी से प्रदर्शित करते हैं। गुरुत्वाकर्षण बल एक क्षीण बल है जब तक कि बहुत अधिक द्रव्यमान वाले पिंड एक साथ संबद्ध ना हो जाएं। ठीक है, पृथ्वी द्वारा लगाए जाने वाले गुरुत्वाकर्षण बल को गुरुत्वीय बल कहते हैं, जिसको स्मॉल जी से प्रदर्शित करते हैं। ये तो बचपन में पढ़ा होगा आपने। न्यूटन ने कितने नियम दिए थे? न्यूटन ने गति के नियम दिए थे कितने? तीन नियम दिए थे। तो न्यूटन ने गति के तीन नियम दिए थे, प्रथम, द्वितीय और तृतीय। प्रथम नियम अगर आपने पढ़ा होता, पढ़ा हो तो नहीं पढ़ा होता आप पढ़ लीजिए। यदि कोई वस्तु विराम अवस्था में है तो वह विराम अवस्था में ही रहेगी जब तक कोई इस पर बाहरी बल आरोपित ना कर दिया जाए। और दूसरा नियम क्या है? किसी वस्तु के संवेग परिवर्तन की दर जो है वस्तु पर आरोपित असंतुलित बल के समानुपाती होती है तथा बल की दिशा में होती है। तीसरा नियम वही क्रिया क्रिया प्रतिक्रिया वाला है। प्रत्येक क्रिया के समान एवं विपरीत प्रतिक्रिया होती है। ये दो विभिन्न वस्तुओं पर कार्य करती है। नंबर एट पर आ जाइए। पृथ्वी पर गिरती कोई वस्तु पृथ्वी की ओर आकर्षित होती है। गति के तीसरे नियम के अनुसार वस्तु भी पृथ्वी को आकर्षित करती है, परंतु हम पृथ्वी को वस्तु की ओर गति करते नहीं देख पाते। इस बात की व्याख्या निम्नलिखित में से किसके, न्यूटन के किस नियम से की जा सकती है? बताइए किससे की जा सकती है? गति के प्रथम नियम से, गति के द्वितीय नियम से, गति के तृतीय नियम से, गति के द्वितीय नियम से। तो देखिए गति के तीसरे नियम के अनुसार वस्तु भी पृथ्वी को आकर्षित करती है, लेकिन गति के दूसरे नियम के अनुसार किसी दिए हुए बल के लिए त्वरण वस्तु के द्रव्यमान के व्युत्क्रमानुपाती होता है। अर्थात द्रव्यमान जितना अधिक होगा बल उतना अधिक लगेगा और पृथ्वी की अपेक्षा वस्तु का द्रव्यमान नगण्य है, इसलिए हम पृथ्वी को वस्तु की ओर गति करते नहीं देख पाते। नंबर नाइन पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे, दो स्टेटमेंट के साथ बताइए कौन सा करेक्ट है। घर्षण बल जो है वो सदैव वस्तु की गति का प्रतिरोध करता है। सभी वस्तुओं का जड़त्व समान होता है। देखिए सभी वस्तुओं का जड़त्व समान नहीं होता, गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट। ठीक है, क्योंकि जो भारी वस्तुएं होती हैं उनका जड़त्व अधिक होता है। मात्रात्मक रूप से किसी वस्तु का द्रव्यमान उसके जड़त्व की माप है, जिसको इसका जो एसआई मात्रक है वो है किलोग्राम। और घर्षण बल सदैव वस्तु की गति का प्रतिरोध करता है, पहला वाला सही है।
निम्नलिखित में से बल का एसआई मात्रक कौन सा है? बल का एसआई मात्रक है किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड माइनस टू। तो बल का एसआई मात्रक जो है किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड माइनस टू है। इसको जो है न्यूटन के नाम से भी जाना जाता है तथा इसका प्रतीक एन है। नंबर इलेवन पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो स्टेटमेंट के साथ बताइए कौन सा करेक्ट है इनमें से। वस्तु का संवेग उसके द्रव्यमान एवं वेग का गुणनफल है तथा इसकी दिशा वही होती है जो वस्तु के वेग की होती है। दो वस्तुओं का कुल संवेग टकराने की प्रक्रिया में अपरिवर्तनीय या संरक्षित रहता है। ये करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। तो देखिए, वस्तु का जो संवेग है उसके द्रव्यमान तथा वेग का गुणनफल होता है तथा इसकी दिशा वही होती है जो वस्तु के वेग की होती है। दो वस्तुओं के संवेग का योग टकराने के पहले और टकराने के बाद बराबर रहता है, जबकि उन पर असंतुलित बल कार्य ना कर रहा हो, और इसे जो है संवेग संरक्षण का नियम कहते हैं। बारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा संवेग का एसआई मात्रक है? संवेग का एसआई मात्रक है किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड माइनस वन। तो संवेग का एसआई मात्रक किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड होता है, इसे किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड माइनस वन के रूप में व्यक्त करते हैं। नंबर थर्टीन पर आ जाइए। क्रिकेट के खेल में कैच लपकने के लिए क्षेत्र रक्षक का गेंद के साथ अपने हाथों को धीरे धीरे पीछे की ओर खींच लेना न्यूटन का कौन से नियम का उदाहरण है? बताइए। ये क्रिया प्रतिक्रिया है, मतलब न्यूटन के तीसरे नियम का उदाहरण है, प्रथम नियम है, द्वितीय नियम है, या दूसरा तीसरा, दोनों दोनों तो नहीं हो सकते, और पहला भी नहीं है ये, तो कौन सा है? यह है न्यूटन का द्वितीय नियम। तो न्यूटन के द्वितीय नियम का पालन करता है ये। देखिए, क्रिकेट के खेल में क्षेत्र रक्षक गेंद गति से आ रही, ठीक है, तेज गति से आ रही गेंद को लपकते समय जो है अपने हाथ को पीछे खींच लेता है, जिससे गेंद के वेग को शून्य करने में अधिक समय लगता है। ठीक है, इस प्रकार गेंद में संवेग परिवर्तन की जो दर है वो कम हो जाती है, जिससे तेज गति से आ रही गेंद का प्रभाव जो है, प्रभाव दर कम पड़ता है। नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। गैलीलियो इटली के एक खगोल शास्त्री थे, दार्शनिक थे, गणितज्ञ थे, क्या थे? गैलीलियो खगोल शास्त्री भी थे, दार्शनिक भी थे, गणितज्ञ भी थे और शिल्पकार भी थे। तो गैलीलियो इटली के एक खगोल शास्त्री, दार्शनिक, गणितज्ञ के साथ साथ कुशल शिल्पकार भी थे। उन्होंने विभिन्न दूरदर्शकों की श्रेणी विकसित करने के साथ साथ प्रथम लोलक घड़ी की संरचना की थी।
नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। पृथ्वी सौर मंडल के केंद्र में स्थित है और बुध, शुक्र, पृथ्वी तथा शनि जैसे ग्रह इसके चारों ओर चक्कर लगाते हैं। यह परिकल्पना निम्न में से किसने की थी? कॉपरनिकस तो नहीं है। कॉपरनिकस तो कह रहे थे कि सूर्य केंद्र में है, बाकी पृथ्वी तथा अन्य ग्रह इसके चक्कर लगाते हैं। बराहमिहिर, आर्यभट्ट, टालमी। टालमी ने परिकल्पना की थी ये वाली, ठीक है। केंद्र में पृथ्वी है, सौरमंडल के केंद्र में पृथ्वी है और बुध, शुक्र, बृहस्पति तथा शनि जैसे ग्रह इसके चारों ओर घूमते हैं। तो देखिए, टालमी ने द्वितीय शताब्दी में परिकल्पना की थी कि पृथ्वी सौरमंडल के केंद्र में स्थित है और बुध, शुक्र, पृथ्वी, बुध, शुक्र, बृहस्पति तथा शनि जैसे ग्रह इसके चारों ओर चक्कर लगाते हैं। और कॉपरनिकस ने सोलहवीं शताब्दी में सौरमंडल का केंद्र जो है वो सूर्य को बताया था। नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए। कार्बन डाइऑक्साइड के स्थिरीकरण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। हरे पेड़ पौधे सूर्य की किरणों की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड को ग्लूकोज में बदल देते हैं और समुद्री, बहुत से समुद्री जीव समुद्री जल में घुले कार्बोनेट से अपना कवच बनाते हैं। ये दोनों की दोनों बातें एकदम सही हैं, सी है इसका आंसर। तो देखिए, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड यानी सी ओ टू की मात्रा एक प्रतिशत का एक छोटा सा भाग है, ठीक है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड दो विधियों से स्थिर होती है। पहली, हरे पौधे सूर्य की किरणों की उपस्थिति में जो है, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड को ग्लूकोज में बदल देते हैं और बहुत से समुद्री जीव जल में घुले कार्बोनेट से अपना कवच बनाते हैं। नंबर सेवनटीन पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों में से कोई एक स्टेटमेंट सही है। वायु ऊष्मा की कुचालक है। देखिए, प्रिंटिंग मिस्टेक हुई है, कोई एक स्टेटमेंट इनमें से गलत है, ठीक है, नहीं है, सही नहीं है। वायु ऊष्मा की कुचालक है, पहला स्टेटमेंट ये हो गया। और वायुमंडल पृथ्वी के औसत तापमान को दिन के समय और यहाँ तक कि पूरे वर्ष भर लगभग नियत रखता है और स्थल की अपेक्षा जल जल्दी गर्म होता है और पृथ्वी की घूर्णन गति तथा पवन के मार्ग में आने वाली पर्वत श्रृंखलाएं हवाओं को प्रभावित करती हैं। देखिए, बिल्कुल वायु जो है ऊष्मा की कुचालक ही है, सही है वाले स्टेटमेंट, ठीक है, गलत अपने को ढूंढना है इनमें से। और वायुमंडल पृथ्वी के औसत तापमान को दिन के समय और यहाँ तक कि पूरे वर्ष भर लगभग नियति रखता है, सही है, ठीक है। दूसरे जो ग्रह हैं जैसे बुध हो गया, शुक्र हो गया, इन पे वायुमंडल तो है नहीं, ठीक है, दिन में इतने गर्म हो जाते हैं, रात में इतने ठंडे हो जाते हैं वो। स्थल की अपेक्षा जल धीमा गर्म होता है, ठीक है, सही स्टेटमेंट क्या होगा, जल की अपेक्षा स्थल जो है वो जल्दी गर्म होता है।
पृथ्वी की घूर्णन गति तथा पवन के मार्ग में आने वाली पर्वत श्रृंखलाएं बिल्कुल पवनों की गति को प्रभावित करती हैं, वो सी गलत है। तो जल की अपेक्षा स्थल जो है वो जल्दी गर्म होता है, सी गलत है। इसलिए दिन के समय स्थल के ऊपर की वायु जल के ऊपर की वायु के अपेक्षा तेजी से गर्म होगी। ये वायु ऊपर उठती है और वहाँ कम दाब का क्षेत्र बन जाता है, जैसे समुद्र के ऊपर की वायु कम दाब वाले क्षेत्र की ओर प्रवाहित हो जाती है। नंबर 18 पर आ जाइए। ह्यूमस के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट गलत है? यह सड़े गले जीवों का अंश है ह्यूमस। यह मृदा की संरचना का मुख्य कारक है और यह मृदा को सरंध्र बनाता है। ये तो सारे सही हैं ह्यूमस के संदर्भ में, तो गलत अपने को ढूंढना, गलत कोई है नहीं, तो डी लगाएंगे इसका आंसर। तो देखिए, मृदा में सड़े गले जीवों के टुकड़े उपस्थित होते हैं जिसे ह्यूमस कहा जाता है। यह मृदा की संरचना का मुख्य कारक है क्योंकि यह मृदा को सरंध्र बनाता है और वायु तथा जल को भूमि के भीतर जाने में सहायक होता है। ये धा है, धा। नंबर 19 पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो गलत है? नाइट्रोजन के ऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड अम्लीय वर्षा के मुख्य कारक हैं और वायु में उपस्थित धूल के कणों के साथ साथ प्रदूषकों की अधिक मात्रा में उपस्थिति दृश्यता को कम करती है। धूम कोहरा विशेषकर सर्दी के मौसम में बनता है। सर्दी के मौसम में बनता है, गर्मी के मौसम में बनता है? सर्दी के मौसम में ही बनता है। सही है स्टेटमेंट। कोई गलत है? एक सारे सही हैं, सारे नहीं सही, एक गलत है। नाइट्रोजन तथा सल्फर के ऑक्साइड, ठीक है, नाइट्रोजन तथा सल्फर के ऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड नहीं, अम्लीय अम्लीय वर्षा के मुख्य कारक। नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड है अम्लीय वर्षा के मुख्य कारक। गलत है पहला स्टेटमेंट, तो यही अपना आंसर हो गया। ये वाला सही है, ये धूम कोहरे वाला भी सही है। तो पहला वाला विकल्प गलत है क्योंकि नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड, ठीक है, वर्षा के जल में घुलकर उसे अम्लीय बनाते हैं, अतः नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड अम्लीय वर्षा के मुख्य कारक हैं। और वायु में उपस्थित धूल के कणों के साथ साथ प्रदूषकों की अधिक मात्रा में उपस्थिति दृश्यता को कम करती है, विशेषकर सर्दी के मौसम में जब जल भी वायु के साथ संघनित होता है उसे धूम कोहरा कहते हैं। अतः बी और सी दोनों सही हैं। बीसवां प्रश्न है, ओजोन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो सही है? ओजोन एक विषैली गैस है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन यानी सी एफ सी क्लोरीन और फ्लोरीन से युक्त कार्बनिक यौगिक है और यह सूर्य से आने वाले हानिकारक विकिरणों से विकिरणों का अवशोषण करती है। और ये सारे के सारे स्टेटमेंट सही हैं। बिल्कुल ये सारे के सारे स्टेटमेंट सही हैं। याद रखिएगा, क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो है क्लोरीन और फ्लोरीन से युक्त कार्बनिक यौगिक है।
तो देखिए, ऑक्सीजन के सामान्य द्विपरमाण्विक अणु के विपरीत ओजोन एक विषैली गैस होती है और क्लोरोफ्लोरोकार्बन यानी सीएफसी क्लोरीन और फ्लोरीन से युक्त कार्बनिक यौगिक है, तो दूसरा भी सही है। और ओजोन परत जो है वो जीव जंतुओं की रक्षा करती है सूर्य से आने वाली हानिकारक विकिरणों से या पराबैंगनी किरणों से, तो तीसरा वाला भी स्टेटमेंट सही है। तो ये जनरल साइंस के बीस प्रश्न थे, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। जितने भी स्टूडेंट UKPSC वाले हैं वो प्रैक्टिस करते रहें हर दिन।